नमस्ते मैं हूँ आश्रतोस और आप देख रहे हैं दिलललनटाप.com फोटो को देखते ही हाथ जोड लें और ज्यादा से ज्यादा शेर करें ताकि और लोग भी दर्शन कर सकें एक मजबूत कतकाठी की गाय की फोटो है जिसे पुंग नूर नस्द की गाय बताया जा रहा है प्विटर हो या फेस्बुक कहीं न कहीं इस गाय के आपको दर्शन हो ही जाएंगे इस गाय की कीमत है बारा करोड रूपए यह हर रोज सौ लीटर दूद देती है चौँगे ना फोटो देखकर हमको बहुत हैरानी वी थी बारा करोड रूपए में तो भीया धाय जार गाये आ जाएंगी और सौ लीटर दूद वाली बाब भी एक्दम गजबय है हजम होने वाली नहीं जो हमने परताल की ही तो यह जानकारिया निकली फरजी एक दम फरजी तो सच्चाई क्या है इस गाये के बारे में जानने के लिए हमारे साथी अजय की बाप दूई श्रीव विंकटेश्वर पसूच कित्सा विशुद्याले के डाक्टर रागाव राउसर उन्होंने बताया कि गाय के नसल तो ठीक है पर इसके बारे में जो फैलाई जा रही जानकारिया वो गलत है कद काठी में गाय मजबूत नहीं बलकि बाउनी होती है जो मूल रूप से आंधर प्रदेश के चितूर जिले की देसी गाय है लेकिन यह नसल विलुप्त होने की कागार पर है अभी भारत में मुश्किल से हजार एक हजार पुंगनूर गायें बची हुई है यह नसल मुश्किल से 3-4 किलो दूद देती है संख्या में कम बची है इसका मतलब यह नहीं है कि इसकी कीमत 12 करण रूपय हो जाएगी आज के लिए गाय एक लाख रूपय तक की मिल जाती है मैकसिमम जब हमने मंदिर के मैनेजमेंट से पुंगनूर गाय के दूद से तुरुपती भगवान के अभिश्रे की बात पूछी तो उनका कहना था कि हम गाय के दूद का इस्तेमाल करते हैं चाहे फिर वो किसी भी नसल की क्यों नहों अमित्रों, इस गाय के साथ जो बाते फैलाई जा रही हैं, वो बिल्कुल फर्जी हैं, इसलिए धर्म और आस्था के नाम पर जूट फैलाने वालों से साधान रहें, अब इत्ती जानकारी के लिए थैंक्यू बोलने कोई जरूरत नहीं है, बस इत्ता कर देना कि आपके पास आज भी ऐसे शकोर शुबहा, वहमो गुमा, फैलाने वाले मैसेज आ रहे हैं, तो भेजो हमको ललनटॉपमेल, अट जीमेल डाट कॉम पर, ये वाली जानकारी कैसे लगी, हमको कमेंट करके जरूर बताओ, और प्लीज हमारे यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब कर लो, फेस्बूक पेज को भी लाइक कर लो, थैंक यू